So hey guys, welcome back to Soul tournament and update video. And आज टीम soul का BGIS का राउंड 2 का मैच था जो कि अभी ख़त्म हो गया एंड लास्ट डे था एंड टीम soul क्वालिफाई कर गई है राउंड 3 के लिए। बाकी इसमें से जो टॉप 32 टीम्स थी वो क्वालिफाई हुई है राउंड 3 के लिए एंड जो 32 टू 64 टीम्स थी वो क्वालिफाई हुई है राउंड 2 के लिए। बाकी जो राउंड 2 और राउंड 3 की क्वालिफाई टीम्स है वो भी आप देख सकते हो। और बाकी आपको ये वीडियो में टीम soul का आज का BGIS का कुछ अच्छे मैचेस, कुछ अच्छे फाइट आपको देखने को मिलने वाले हैं, जहां पे इरेंगल के मैप में soul वर्सेस godl की भी फाइट हुई थी एंड soul ने ऑलमोस्ट लाइक वाइप हो ही गया था godl. बाकी ठीक है एंटी। और बस अब चलते हैं सीधा मैच की तरफ।
जाते हुए दिखाई दी, बट टीम गॉड लाइक वो आपको आगे निकलते हुए दिखाई दे, बट नहीं, वो गॉब्लिन के ऊपर चार्ज करते हुए नजर आएंगे। जी गॉड सामने से उन्होंने गाड़ी लड़ा दी, बट ओमेगा उन्होंने कोशिश की, बट जी गॉड के डाउन किए जाएंगे। नियो ओमेगा को उन्होंने समाप्त किया, बट जी गॉड जिस तरीके से व्हीकल लेके वो आगे से आए और उन्होंने व्हीकल को रोक दिया ओमेगा के। काफी बेहतरीन मुकाबला ये चलता हुआ team God like versus team soul के बीच में। आईजीएल टीम soul के एलिमिनेट हो चुके हैं और अब टीम गॉड लाइक 4 खिलाड़ियों के साथ और टीम soul अब 3 के साथ। एक खिलाड़ी है एस पावर जिनको थोड़ा डैमेज पड़ा, अपने आप को हील करेंगे, बट रिप्ले में शैडो वो अभी भी देखना बाकी है। जिस तरीके से जी गॉड आए और आगे उन्होंने व्हीकल को लगा दिया, वो निकलने नहीं दिया गया उनको। बट देखना ये कि जो नेक्स्ट सर्कल है वो भी इन्हीं के पास है। ये आप देखें, जी गॉड आए और ओमेगा के बग्गी के सामने वो गाड़ी लगा दी और इसी के साथ ओमेगा सबसे पहले इस मुकाबले से बाहर।
जी हाँ, ओमेगा तो यहाँ पे फिनिश ऑफ हो चुके हैं, बट पीछे से देखिए एक्सनॉर का स्क्वाड भी आ रहा था जो यहाँ पे इस फाइट में बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं दिखा रहे हैं। काफी अच्छे रोटेशन लेके निकल गए। अभी भी देखिए टीम soul के पास रिजेस हैं, स्मोक्स का यहाँ पे काफी अच्छे तरीके से यूज किया जा रहा है। टीम गॉडलाइक को भी पता है अपने आप को रिपोजिशन करना, नहीं blind rush direct team soul के ऊपर।
ओ रश, देखना यह कि टीम soul के ऊपर उन्होंने रश किया, गॉब्लिन वहां पे मौजूद है, बट वहां पे उन्होंने नियो को डाउन किया, हेक्टर वो भी डाउन किया। गॉब्लिन वो शायद आखिरी खिलाड़ी बचे रहेंगे अपनी टीम से। जीने एक और खिलाड़ी मौजूद है वहां पे, अक्षत थे, उन्होंने कोशिश किया, एक को डाउन किया, जी गॉड नॉक पड़े होते, बट पावर 3 फ्रैग्स उन्होंने निकाले, 1v3 किया उन्होंने टीम soul को।
गॉब्लिन खत्म हो चुके हैं, अक्षत नॉक हुए थे, उनको एक बार तो रिवाइव मिला था एंड उन्होंने फिर रिटेलिएशन में नॉक निकाले भी थे। बट अभी के लिए ओमेगा के ऊपर बड़ी जिम्मेवारी, सामने प्लेयर आए, सामने प्लेयर आए और सामने प्लेयर गए शानदार तरीके से। वो आखिरी फ्रैग बटोरा, नियो थे वो जिन्होंने काफी वैल्यू निकाली वहां पे।
3 फिनिशेस उन्होंने निकाले इस फाइट से और साथ ही साथ रिवाइवल वो तो खैर है। और
सर्वाइवल आप तभी ज्यादा अच्छे से कर पाओगे जब यहां आप ज्यादा बेहतर अच्छा परफॉर्म करोगे। अगर यहां आप 32 में आए, राउंड 3 में पहुंचे, उसके बाद और अच्छा आगे गए तो आप सर्वाइवल आसानी से कर पाओगे। थ्रो करने की कोशिश, What, वो ग्रेनेड जो उन्होंने पहले थ्रो किया था वो एक्चुअली में किसी और का ग्रेनेड था या उन्हीं का था?
<laughs>
नहीं, वो स्किलफुल का ग्रेनेड था जो मैवरिक को डाउन करेगा। बट वहां पे ब्लेज उनको समाप्त कर दिया गया। ड्रैगो अभी भी आग में वो जल रहे हैं, अपने आप को हील करेंगे। अभी भी क्राटोस ऊपर मौजूद है, उनके हाथ में एक बार फिर से ग्रेनेड। 7 हाईवे 3 खिलाड़ियों के साथ, बट वहीं पे 4 AM मात्र केवल एक खिलाड़ी के साथ मौजूद रहेगा। पिछला मुकाबला उतना बढ़िया रहा नहीं, ये आज के दिन का इनका दूसरा मुकाबला। इसके बाद फाइनल मुकाबला रहेगा जो कि आज के दिन का 7वां मुकाबला। But team soul versus God's Reign की फाइट चलती हुई, गॉड्स रेन उनको 32 के अंदर आना है, टीम सोल वो ऑलरेडी मौजूद है, बट जैक्सन वो यहाँ पे समाप्त किए गए।
एक एक करके प्लेयर्स यहाँ पे खत्म होते हुए और Aquanox is the last man standing, but कहीं ना कहीं वो नेड आएगा एक्वानॉक्स का, गॉब्लिन को वहां पे डाउन करेंगे। नियो एक नेड उनके पास भी, वो सही जगह जा रहा था बट डिफ्लेक्ट होके कहीं और चला जाएगा। बट एक्वानॉक्स पूरी काबिलियत रखते हैं वो क्लच करने की, और उनके पास एक बहुत अच्छा वेपन UMP के साथ M249 है उनके पास, जो क्लोज रेंज में काफी डैमेज दे सकते हैं। बट नेड्स अभी भी वो करते हुए सामने ओमेगा स्पॉट तो किया है, एक प्रीएम्प्टिव नेड और यहाँ पे करते हुए, बट अभी तक वो नॉक आया नहीं। Aquanox the last man standing, क्या लगता है अमेजी ये क्लच आ सकता है या नहीं?
बहुत मुश्किल है। M249 खैर उनके पास है तो सही, एक खिलाड़ी को डाउन कर सकते थे बट एक को भी नहीं कर पाए। हालांकि यहाँ पे एक फ्रैग उन्होंने निकाला है नियोन के साथ, एक के साथ अक्षत उन्होंने निकाले 2, ओमेगा उनके खाते में आया एक। ये ओमेगा ने शॉट मारा था जैक्सन को, यहाँ उनको डाउन किया गया था। उसके बाद हमने मैवरिक को देखा, वो ऊपर गए, फिनिश किया, फिर अक्षत एंड साथ साथ ओमेगा आगे गए। एक बार फिर से उनको स्पॉट कर लिया गया। गॉब्लिन वो ग्रेनेड कुक करते रह गए बट उनको डैमेज पड़ा, बट एटलीस्ट वो कवर के अंदर चले जाएंगे।
और उनका नेड आएगा, कार्तिक को नॉक करा जाएगा। ये एक अच्छा बैटल हो सकता है और INT भी इस बैटल में शामिल जरूर हो सकती है। शुरुआती फाइट तो INT की ही थी यहाँ पे TF5 के साथ, बट अब टीम सोल इस फाइट का हिस्सा बनते हुए, और केमिन ई स्पोर्ट्स को अगर देखा जाए, मुझे लगा वो INT है, जी नहीं, वो केमिन ई स्पोर्ट्स है जो इस फाइट में शिरकत अपनी दिखा सकती है। बट वहीं अगर गॉब्लिन की बात की जाए, एक फ्लैग उनके पास, बट अगर आप देखें गोलियां कम है, सिर्फ एक रीलोड वो और कर सकते हैं, उसके बाद मुश्किलें। और एक और यहाँ पे फाइट शुरू होती हुई टीम मायावी, वो भी इस फाइट का हिस्सा बनते हुए, वो आए थे फुल फोर्स में और चले भी गए बहुत तेजी से।
खत्म। बहुत ज्यादा खराब शुरुआत और इसी के साथ गॉब्लिन एक बार फिर से वही पकड़े गए।
जी।
हर बार वही खिलाड़ी कैसे पकड़ा जाता है। अक्षत वापस उनको रिवाइव करते हुए नजर आएंगे, बट TF5 उनके पास मौका है, वो आसानी से चार्ज कर सकते हैं क्योंकि उनके बाकी जो दो खिलाड़ी हैं वो आपको बहुत पीछे दिखाई देंगे। देखना ये कि रिवाइवल क्या है वो पॉसिबल हो पाएगा। और वहां से एक और खिलाड़ी ने देख लिया ओमेगा को, डैमेज देते हुए नजर आए। रीपर अंदर मौजूद है, बट ओमेगा रैंडम शॉट्स कुछ कनेक्ट हुए, बड़े मोएम वॉरियर वो भी दिखाई दे रहे हैं। हेमंत जो आखिरी खिलाड़ी बचे हुए टीम INT से, देखना यह है कि वो कहां तक अपनी टीम को लेके जा सकते हैं। गॉब्लिन को वापस रिवाइव किया गया, 2 फ्रैग अपनी टीम के लिए उन्होंने निकाले हैं। 7 हैबिट उनके एक खिलाड़ी ड्रैगो वो प्ले जोन के बाहर समाप्त हुए थे। अब 3 खिलाड़ियों के साथ सर्कल के अंदर एक अच्छी पोजीशनिंग।
चलिए at least team soul as a team खेल रही है, जो प्लेयर्स नॉक हो रहे हैं उनको रिवाइवल मिल रहा है। बट TF5 का एक प्लेयर मैं देख रहा हूँ बहुत पीछे चला गया। उन्होंने कहा कि अगर इस फाइट में ज्यादा देर रुकेंगे तो मुश्किलें बढ़ सकती है। वहीं अगर बात की जाए कालन, उनको स्पॉट करा गया, नियो के द्वारा उनको डाउन किया जाएगा। नियो एक नए सुपरस्टार बनते हुए अभी के लिए देखने को मिले हैं टीम सोल के। बट केमिनी स्पोर्ट्स, मैं शैडो को देखना चाहूंगा वो क्या करते हैं।
गॉब्लिन थे जिन्होंने डाउन किया कालान को, नियो डैमेज मात्र दे पाए, बट स्पाई वो अभी भी ग्रेनेड कुक करते हुए दिखाई देंगे। केमिनी स्पोर्ट्स पे चार्ज करने की तैयारी रहेगी टीम सोल की। अभी भी इनके पास 6 टोटल स्मोक्स आपको देखने को मिलेंगे। नियो चार्ज इन करने के लिए पूरी तरीके से तैयार, स्पाई मौका उठा सकती है TF5 की स्क्वाड। TWOB hello, क्या उनके पास भी एक अच्छा एंगल हो सकता है जहां से वो खिलाड़ी को स्पॉट कर पाए? हालांकि मात्र अकेले खिलाड़ी बचे हुए TWOB से। डैमेज पड़ा है अक्षत को बहुत ज्यादा, अब HP देके वो दिखाई भी नहीं दे रहा। नियो उनको भी स्पॉट किया गया, वो सर्कल के बाहर चले गए। ये पांचवा सर्कल आने वाला है, नियो उनको डैमेज पड़ेगा सर्कल का और वो प्ले जोन के बाहर डाउन किए जाएंगे। अक्षत वो भी सर्कल के बाहर ही है। नियो बाकियों को भी पहुंचाया जा सकता है, बट ओके ये अनएक्सपेक्टेड था जिस तरीके से व्हीकल उन्होंने लड़ाई है।
ओके,
बट गॉब्लिन वो सबसे ज्यादा आगे निकलते हुए आपको दिखा देंगे। रीपर वो ग्रेनेड के साथ पहले से ही तैयार थे, बट देखना यह है कि निंजा उनकी पोजीशनिंग क्या किसी को पता थी? जी नहीं, उनकी पोजीशनिंग किसी को नहीं पता। बड़ा अक्षत वो डाउन किए जाएंगे शैडो के द्वारा। गॉब्लिन एक बार फिर से डाउन किए जाएंगे। इस बार रिवाइवल का मौका उनको नहीं मिलने वाला क्योंकि ये शायद उनका तीसरा नॉक रहेगा। जल्दी ब्लीड आउट होते हुए नजर आएंगे। नियो मौजूद है, ओमेगा वो अभी भी स्मोक के अंदर। TF5 Kevin Esports versus team soul की ये फाइट अभी भी चलते हुए। हेमंत वो जो आखिरी खिलाड़ी बचे हुए अपनी टीम से, उन्होंने वॉरियर को डाउन किया। रीपर अभी भी कोशिश कर रहे हैं, बट टॉक्सिक उनको भी डाउन किया गया। वॉरियर वो समाप्त।
क्या ही बैटल यहाँ पे चलती हुई। मैं देखना चाहूंगा कि गॉब्लिन को रिवाइवल मिलेगा या नहीं मिलेगा। वहीं अक्षत भी यहाँ पे नॉक पड़े, बट ओमेगा डिफेंड उनको करना पड़ेगा।
मिल गया।
गॉब्लिन यहाँ पे रिवाइव हो चुके हैं, अपने आप को हील भी वो कर चुके हैं। बट लीवाई अब वो पुश करना चाहते तो थे, बट उनको भी पता चल गया कि समय बीत चुका है। यहाँ पे रीसेट हो गए और अब पुश आएगा। लीवाई गलत समय पे पीछे गए, उन्होंने एक प्लेयर गॉब्लिन को फिर से नॉक करा और इस बार मुझे नहीं लगता कि गॉब्लिन बच पाएंगे। स्मोक का पूरा इस्तेमाल लीवाई करते हुए, DBS है, अपने आप को बार बार रीसेट कर रहे हैं, हील करेंगे, गन को लोड करेंगे एंड उसके बाद वो फिर बाहर जाएंगे। बट कहीं ना कहीं टीम सोल थोड़ा से बैकफुट पे तो वो भी गए हैं।
मैं गॉब्लिन की मानसिकता समझना चाहूंगा। ये पांचवा नॉक उनका है, बट यहीं पे लिवाई वो यहाँ पे समाप्त किए जाएंगे। गॉब्लिन वो वापस रिवाइव कर दिए जाएंगे। 5 नॉक के बाद वो खिलाड़ी अभी भी अपने
फुट के ऊपर एक मोलोटोव भी आएगा जरूर, इस बार गॉब्लिन बच नहीं पाएंगे। And Akshat is the last player standing.
Akshat HP बहुत ज्यादा कम, नियो उनको भी समाप्त किया गया और इसी के साथ अक्षत उनकी एचपी बहुत ज्यादा कम है, बट ओवरऑल अक्षत को अपने आप को हील करना है, देखना ये हील कंप्लीट कर पाएंगे। जी हाँ, उन्होंने हील कंप्लीट भी किया, बड़ा उनके पास कोई भी हीलिंग्स आपको देखने को नहीं मिलेगी। केमिनी स्पोर्ट्स अभी भी वो चाहते हैं जो ग्रेनेड्स है उसे थ्रो किया जाए, बट 10 टोटल फिनिशेस के साथ टीम soul इस वक्त इस मुकाबले में टॉप 5 तक अपनी टीम को वो लेके आए, बट हब की स्क्वाड देखना यह है कि जब उन्हें सबसे ज्यादा जरूरत थी प्लेसमेंट पॉइंट की, जब उन्हें सबसे ज्यादा जरूरत थी फिनिशेस की, वो आपको निकालते हुए नजर आएंगे। स्पाई उनको भी डाउन किया जाएगा अक्षत के द्वारा, बट कालान उनको भी डाउन कर दिया गया।
ओ बॉय।
अफू मात्र अकेले खिलाड़ी बचे रहेंगे। अक्षत उनके पास एचपी नहीं है, एक फर्स्ट एड है बट लगाने का मौका नहीं मिलेगा। इसी के साथ MYM।
बाकी आपको टीम soul का आज के कुछ अच्छे फाइट कैसे लगे मुझे कमेंट करके बताना है। एंड अगर आपने टीम soul का राउंड 2 का डे 2 का मैच नहीं देखा जहां पे टीम soul ने ओपी तोड़फोड़ किया था, तो आप लेफ्ट वाले वीडियो पे क्लिक कर सकते हो। तो बस यही था आज का वीडियो। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ soul के अपडेट एंड तोड़फोड़ के साथ। तब तक के लिए वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Keep playing, keep supporting, bye.